तो आज हम बात करेंगे dol स्टार्टर के मेथड नंबर दो के बारे में कि जो दूसरा तरीका है मैग्नेट कॉन्टैक्टर को होल्ड करने का वो कौन सा है, ठीक है। तो आपने इस वीडियो को जो है लास्ट तक देखना है। इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकली करके भी दिखाऊंगा किस तरह से जो है हम dol स्टार्टर बना सकते हैं प्रैक्टिकली भी, ठीक है। तो इस सर्किट को बनाने के लिए हमें कुछ कंपोनेंट की ज़रूरत होगी, जिसमें पुश स्विच जो है वो पुश स्विच है, ठीक है। तो ये हमारे पास ग्रीन पुश स्विच है जिसके दो पॉइंट होते हैं, नॉर्मली क्लोज पॉइंट और नॉर्मली ओपन पॉइंट, ठीक है। जो एन सी होता है नॉर्मली क्लोज होता है, जो एन ओ होता है वो नॉर्मली ओपन पॉइंट होता है, ठीक है। तो इसी तरह जो है ये हमारे पास दूसरा स्विच है, ये रेड पुश स्विच है, ठीक है। ग्रीन और रेड जो है ये दोनों एक ही तरह के पुश स्विच हैं, ठीक है। सिर्फ इसका कलर जो है ये रेड है, उसका ग्रीन है, ठीक है। उसके बाद जो है हमारे पास मैग्नेट कॉन्टेक्टर है, ठीक है। तो इसकी मदद से ही dol स्टार्टर बनेगा, ठीक है। तो इसको, इसके कौन कौन से पॉइंट हैं वो भी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर ए वन और ए टू के पॉइंट है, ठीक है। ये कॉइल के पॉइंट है। उसके बाद जो है N C, N O, N C जो है ये नॉर्मली क्लोज पॉइंट है, एन ओ जो है नॉर्मली ओपन पॉइंट है, L one, L two, L three जो है ये इनपुट की सप्लाई है। इसी तरह T one, T two, T three जो है ये आउटपुट की सप्लाई है, या ये मोटर के कनेक्शन इसको हम कह सकते हैं, ठीक हो गया। तो कंपोनेंट को हमने कुछ इस तरह से अरेंज करना है कि सबसे पहले जो है हमारा स्टार्ट का स्विच आ जाएगा, उसके बाद हमारा स्टॉप का स्विच आ जाएगा, ठीक है। और जो है इसके बाद जो है हमारा मैग्नेट कॉन्टेक्टर आ जाएगा, ठीक है। तो मैग्नेट कॉन्टेक्टर को ही हमने होल्ड करवाना है। तो किस तरह से होल्ड करवाना है चलें देखते हैं आज की वायरिंग, ठीक है। तो जो मेन फेज़ वाली वायर है वो हम लगाएंगे स्टार्ट पुश स्विच के पहले टर्मिनल के साथ, ठीक हो गया। तो जो हमारा स्टार्ट पुश स्विच है उसका जो पहला टर्मिनल है उसके साथ हम फेज़ वाली वायर लगा लेंगे, ठीक है, क्योंकि हम नॉर्मली ओपन पॉइंट वाला पुश स्विच इस्तेमाल कर रहे हैं स्टार्ट के लिए, ठीक है। तो वहाँ से एक वायर लेंगे, उसको लगाएंगे मैग्नेट कॉन्टेक्टर के ऑक्सिलरी पॉइंट वाला नॉर्मली ओपन जो पॉइंट है उसके साथ, ठीक है। तो मैग्नेट कॉन्टेक्टर का जो नॉर्मली ओपन पॉइंट है, सही है, उसके साथ हमने वहाँ से वायर लेके लगा देनी है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है कि स्टार्ट पुश स्विच वाला और stop push, stop push switch वाला जो दोनों जो स्विच हैं इनको हमने क्या करना है, इनको हमने कॉमन करके वहाँ से वायर लेनी है और लगानी है नॉर्मली ओपन पॉइंट के साथ, ठीक है। जो मैग्नेट कॉन्टेक्टर का नॉर्मली ओपन है उसके साथ लगा देनी है, ठीक है। और उसके बाद हमने क्या करना है कि जो ए वन पॉइंट है मैग्नेट कॉन्टेक्टर का कॉइल का जो पॉइंट है वहाँ से वायर लेनी है, उसको लगाना है जो हमारा स्टॉप पुश स्विच है उसके नॉर्मली क्लोज पॉइंट जो खाली टर्मिनल बचा था उसके साथ लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ तक जो है हमारी फेज़ की कंट्रोल ख़त्म हो गया। अब हमने न्यूट्रल वाली वायर लगानी है, उसको लगाना है ए टू के साथ, ठीक है। तो जो ए टू टर्मिनल है उसके साथ हम लगा देंगे न्यूट्रल वाले वायर, ठीक है। तो क्यों जो क्योंकि जो कॉयल होती है उसको न्यूट्रल और फेज़ चाहिए होता है, तो फेज़ को हमने कंट्रोल कर लिया और न्यूट्रल को हमने डायरेक्ट लगा दिया। अब ये काम किस तरह से करेगा, आमतौर पर जो फेज़ है वो या तो जो पुश स्विच है उसका जो नॉर्मली ओपन पॉइंट है उसके टर्मिनल के यहाँ पर होता है, यहाँ पर जो मैग्नेट कॉन्टेक्टर है उसका नॉर्मली ओपन पॉइंट है यहाँ पर मौजूद होता है, ठीक है। लेकिन आगे इसलिए नहीं जाता क्योंकि दोनों तरफ नॉर्मली ओपन पॉइंट है, ठीक है।
तो जैसे ही हम पुश स्विच को प्रेस करते हैं तो क्या होता है कि जो फेज़ है वो जो पुश स्विच नॉर्मली क्लोज वाला पुश स्विच है उसके थ्रू जो है वो ए वन तक पहुंचता है, ठीक है। और जैसे ही ये ए वन तक पहुंचता है तो मैग्नेट कॉन्टेक्टर ऑन हो जाता है, और जैसे ही मैग्नेट कॉन्टेक्टर ऑन होता है तो जो, जो इसका नॉर्मली क्लोज ओपन पॉइंट होता है वो क्लोज हो जाता है, ठीक है। और जो इसका फेज़ होता है और जो इसका फेज़ है वो इस नॉर्मली ओपन पॉइंट के थ्रू जो है वो ए वन तक ए वन तक जो है पहुंच जाता है और ए वन को मिलना शुरू हो जाता है। मैग्नेट कॉन्टेक्टर जो है वो ऑन रहता है जब तक हम नॉर्मली क्लोज वाला पुश स्विच है उसको हम प्रेस ना करें। और जैसे ही हम नॉर्मली क्लोज वाले पुश स्विच को प्रेस करते हैं तो फेज़ जो है वो दोबारा से डिस्कनेक्ट हो जाता है और जो मैग्नेट कॉन्टेक्टर है वो डी होल्ड हो जाता है, ठीक हो गया। तो अब हम इसको फिज़िकली देख लेते हैं कि ये फिज़िकली किस तरह से जो है हम इसको बना सकते हैं। तो ये हमारे पास जो है कुछ इस तरह का पुश स्विच है, फिज़िकली कुछ इस तरह का पुश स्विच है, मतलब कि इसके भी दो पॉइंट हैं, देख लें, मतलब कि नॉर्मली क्लोज पॉइंट है और दूसरा जो है नॉर्मली ओपन पॉइंट है। और आम तौर पर बल्कि जो नॉर्मली ओपन पॉइंट होता है वो ग्रीन, ग्रीन होता है और जो नॉर्मली क्लोज पॉइंट होता है वो रेड होता है। मैं स्विच की बात नहीं कर रहा, मैं पॉइंट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। जो पॉइंट जो होते हैं वो दो होते हैं, ठीक है। अब ये हमारे पास रेड पुश स्विच है, लेकिन इसके भी दो पॉइंट हैं, ठीक है। एक नॉर्मली क्लोज है और एक नॉर्मली ओपन है, ठीक है। जो नॉर्मली ओपन है वो ग्रीन है और जो नॉर्मली क्लोज है वो रेड है, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये दोनों स्विचेस के स्विचेस में जो है दोनों ही पॉइंट होते हैं, ओपन और क्लोज, ठीक है। अब आपने कौन सा इस्तेमाल करना है वो आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसके बाद आ जाता है मैग्नेट कॉन्टेक्टर, इसकी कॉयल। यहाँ पर सबसे पहले इसकी कॉयल देख लेते हैं। तो ये ए वन और ए टू जो है ये कॉयल के पॉइंट है, ठीक हो गया। और इस मैग्नेट कॉन्टेक्टर में जो कॉयल है वो 220 की है, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर L one, L two, L three जो है ये मेन सप्लाई के पॉइंट है और इसी तरह T one, T two, T three जो है ये आउटपुट के पॉइंट है, ठीक है। और इस तरह ये साइड पर जो है पॉइंट ये एक्सिलरी के पॉइंट है, ठीक है। तो इस मैग्नेट कॉन्टेक्टर में दो पॉइंट हैं, एक नॉर्मली क्लोज और दूसरा जो है नॉर्मली ओपन, ठीक हो गया। ऊपर जो है क्लोज वाला, नीचे जो है ये ओपन वाला पॉइंट है, ठीक हो गया। तो अब हम इन कंपोनेंट को अरेंज कर लेते हैं जिस तरह से हमने वायरिंग करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है ग्रीन पुश स्विच आएगा और उसके बाद जो है ओपन जो है जो दूसरा रेड पुश स्विच आएगा जो स्टॉप का है, उसके बाद मैग्नेट कॉन्टेक्टर, ठीक है। तो वायरिंग जो है सबसे पहले हमने फेज़ से शुरू करनी है। मेन फेज़ जो है हमने लगाना है जो हमारा ग्रीन पुश स्विच है उसके नॉर्मली ओपन पॉइंट के साथ, ठीक है। तो क्योंकि हमने जो नॉर्मली ओपन पॉइंट है उसके साथ मेन फेज़ लगाना है, तो इसलिए यहाँ पर हमने एक और वायर लगानी है, ठीक है। तो वो जो वायर है वो मैग्नेट कॉन्टेक्टर का जो नॉर्मली ओपन पॉइंट है वहाँ वहाँ पर लगनी है, ठीक है। तो इसलिए हम पहले ही ये वायर जो है वो लगा लेते हैं, ठीक है। तो अब हम जो है नॉर्मली ओपन पॉइंट वाला जो पुश स्विच है, जिस जिधर हमने फेज़ वाली वायर लगाई है वहाँ पर ही हम एक और वायर लगा रहे हैं जो कि मैग्नेट कॉन्टेक्टर के नॉर्मली ओपन पॉइंट पर लगेगी।
तो ये जो है वायर मैंने पुश स्विच को लगा ली है, ठीक है। और इसका जो दूसरा टर्मिनल है वो लगेगा जो मैग्नेट कॉन्टेक्टर का ऑक्सिलरी पॉइंट है नॉर्मली ओपन वाला उसके साथ, ठीक है। तो नीचे वाला जो पॉइंट है ये नॉर्मली ओपन है, इसलिए नीचे वाले पॉइंट के साथ जो है ये वाली वायर मैं लगा रहा हूँ। तो इसको जो है मैंने नीचे वाले टर्मिनल के साथ लगा दिया है, ठीक है। इसके बाद हमने क्या करना है कि जो हमारा ग्रीन पुश स्विच का खाली टर्मिनल बचा था, मतलब कि नॉर्मली ओपन पॉइंट हम इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसका जो है खाली टर्मिनल बचा था उसके साथ हम जो है एक ब्लू वायर लगा लेते हैं, ठीक है। तो इसका जो दूसरा टर्मिनल होगा वो लगेगा रेड पुश स्विच में, ठीक है। तो सबसे पहले हम जो है इस जो नॉर्मली ओपन पॉइंट वाला पुश स्विच है इसके साथ हम ये लगा लेते हैं, ठीक है। तो ये लगा लिया। अब हमने क्योंकि यहाँ से ही एक वायर जो है वो लेके जानी है मैग्नेट कॉन्टेक्टर के जो खाली टर्मिनल बचा था नॉर्मली ओपन वाला वहाँ पर, तो इस तरह हम यहाँ पर भी जो है दो वायर्स लगेंगी। तो दूसरी वायर भी जो है इसके साथ ही मैं लगा लेता हूँ। ये पर लगेगी जो मैग्नेट कॉन्टेक्टर है, जो स्टॉप वाला मैग्नेट, जो स्टॉप वाला पुश स्विच है उसके नॉर्मली क्लोज पॉइंट के साथ, ठीक हो गया। तो इस पॉइंट नॉर्मली क्लोज वाले पॉइंट के साथ ये दो वायर्स लगेंगी। एक तो जो है वो पुश स्विच, दोनों ग्रीन पुश स्विच और रेड पुश स्विच, इन दोनों के काम लगेगी पॉइंट पर, और दूसरी जो वायर है वो लगेगी मैग्नेट कॉन्टेक्टर के नॉर्मली ओपन पॉइंट के साथ, ठीक हो गया। तो नॉर्मली ये वाली यहाँ पर वायर लग गई है, ठीक है। तो इसका जो दूसरा टर्मिनल है वो मैं लगा लेता हूँ मैग्नेट कॉन्टेक्टर के नॉर्मली ओपन पॉइंट के साथ, ठीक है। जो ओपन पॉइंट बचा था एग्जैक्टली वाला, एक तरफ तो हमने रेड वायर लगाई थी, ठीक है, मेन फेज़ वाली, और दूसरी तरफ जो है हम लगाएंगे ये ब्लू वायर, ठीक हो गया। तो इस ब्लू वायर को मैं लगा लेता हूँ नॉर्मली ओपन पॉइंट के साथ। तो ये जो है ब्लू वायर इसको मैंने लगा दिया नॉर्मली ओपन पॉइंट के साथ, ठीक हो गया। अब जो है अब हमने क्या करना है कि अब हमने एक वायर लेनी है जिसको हमने लगाना है कॉइल का पॉइंट जो है ए वन उसके साथ, और जो मैं जो हमारे पास पुश स्विच था रेड पुश स्विच, उसका जो एक खाली टर्मिनल बचा था नॉर्मली क्लोज वाला उसके साथ, ठीक है। तो सबसे पहले जो है हम कॉइल पर लगा लेते हैं, कॉइल के ए वन टर्मिनल पर लगा लेते हैं, ठीक है। तो इसको मैं मैग्नेट कॉन्टेक्टर के ए वन पर लगा लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ए वन पर इसको लगा लिया।
तो इसके बाद जो है हमने यही वायर जो है मैग्नेट जो हमारे पास रेड पुश स्विच है, ठीक है, इसका जो खाली टर्मिनल बचा था उसके साथ मैं इसको लगा लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो है रेड पुश स्विच उसके साथ भी ये वायर लगा लिया, ठीक है। तो यहाँ तक जो है हमारी फेज़ का जो कंट्रोल है वो कंप्लीट हो गया और मैंने आपको समझा दिया था कि ये किस तरह से काम करेगा, ठीक है। और हमारे पास जो है अब एक ही वायर बची है लगाने वाली, जो कि न्यूट्रल वाली वायर है, और इसको हम लगाएंगे ए टू पर, ठीक है। जो मैग्नेट कॉन्टेक्टर का कॉइल का ए टू पॉइंट है उसके साथ हम ये जो है न्यूट्रल वाली वायर लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि फेज़ जो है उसको तो हमने कंट्रोल किया है मैग्नेट कॉन्टेक्टर के थ्रू, ठीक है, उसके ओपन क्लोज पॉइंट में से गुजार के जिस तरह भी हमने इसको कंट्रोल किया, और जो न्यूट्रल वाली वायर थी उसको हमने लगा देना डायरेक्ट, ठीक हो गया। तो अब जो है अब हम हमारे पास जो है दो पॉइंट बच गए हैं, दो पॉइंट जो है हमारे पास बाहर निकले हैं, एक जो है ये न्यूट्रल वाला पॉइंट है और दूसरा जो है ये फेज़ वाला पॉइंट है, ठीक हो गया। तो हमने जो ब्लैक वाला पॉइंट है उस पर हम लगाएंगे न्यूट्रल वाली वायर मेन, और जो रेड वाला पॉइंट है उस पर हम लगाएंगे मेन फेज़ वाली वायर, ठीक हो गया। तो ये जो मेरे पास यहाँ पर वायर्स हैं, ये मेरे पास न्यूट्रल वाली वायर है, ठीक है, तो इसको मैं न्यूट्रल वाली वायर लगा लेता हूँ। इस तरह जो मेरे पास दूसरी वायर है ये फेज़ वाली वायर है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने न्यूट्रल और फेज़ वाली वायर लगा दी है, ठीक है। तो अब मैं इसको सप्लाई दे के चेक कर लेता हूँ कि ये हमारा जो सर्किट है ये काम करता है कि नहीं, और मैग्नेट कॉन्टेक्टर है वो होल्ड होता है कि नहीं। तो यहाँ पर जो है इसको हम जैसे ही प्रेस करता हूँ तो हमारा जो कॉन्टेक्टर है वो होल्ड हो गया, और जैसे ही रेड को प्रेस करता हूँ ये डी होल्ड हो गया, ठीक है। मतलब जैसे ही मैं ग्रीन को प्रेस करूँगा तो मैग्नेट कॉन्टेक्टर है ये ऑन हो जाएगा जब तक मैं रेड को प्रेस ना करूँ, ठीक है। तो अब मैं आपको इसके साथ एक लैंप जो है वो ऑन करके दिखाता हूँ कि जब मैग्नेट कॉन्टेक्टर ऑन होता है तो उसी टाइम जो है लैंप ऑन होगा, और जैसे ही हम इसको ऑफ़ करेंगे तो लैंप भी ऑफ़ हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने जो है न्यूट्रल और फेज़ की वायर लगा दी है यहाँ पर, और इसकी जो वायर है उसको हम लगा देंगे मेन न्यूट्रल और फेज़ के साथ, ठीक है। तो ये जो है मेन न्यूट्रल और फेज़ के साथ ये दोनों वायर्स मैंने लगा दी हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास फेज़ वाली वायर है और जो ये वाली वायर है ये न्यूट्रल वाली वायर है, ठीक हो गया।
तो अब जो कॉन्टेक्टर का दूसरा दूसरा पॉइंट है, मतलब कि दूसरी तरफ जो पॉइंट हैं T one, T two, T three, ये मतलब कि जो आउटपुट के पॉइंट थे ना, तो इसलिए यहाँ पर जो है हम लैंप की वायर लगाएंगे, ठीक है। मतलब कि जैसे ही लैंप, जैसे ही कॉन्टेक्टर ऑन होगा तो हमारा जो लैंप है वो भी ऑन हो जाएगा, ठीक है। इस तरह हमें पता चलेगा कि हमारा कॉन्टेक्टर जो है ये सही से वर्क कर रहा है कि नहीं, मतलब कि ये ऑन और ऑफ हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर जो है उसके न्यूट्रल और फेज़ की वायर लग गई है, ठीक है। मेन फेज़ जो है वो मैंने दे दिया और आउटपुट, आउटपुट की वायर भी मैंने लगा दिया, ठीक है। और जैसे ही अब हम ग्रीन पुश स्विच को प्रेस करेंगे, ठीक है, तो इसको हम चेक कर लेते हैं। ग्रीन पुश स्विच को प्रेस करेंगे तो हमारा जो लैंप है वो ऑन हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही रेड पुश स्विच को प्रेस करेंगे तो जो स्विच, जो लैंप है वो ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है जो हमारा मैग्नेट कॉन्टेक्टर है वो सही से काम कर रहा है, मतलब कि वो ऑन और ऑफ हो रहा है और होल्ड हो रहा है, ठीक है। तो इसी तरह इसकी जो वायरिंग है उसको मैंने आपको समझाया था कि इसकी वायरिंग जो है वो कितनी आसान है, ठीक है। इस, इस तरह जो L one, L two, L three है वहाँ पर हम मोटर के पॉइंट लगा लेंगे और T one, T two, T three जो है यहाँ पर हम सॉरी जो L one, L two, L three है वहाँ पर हम मेन फेज़ वाली वायर लगा लेंगे और T one, T two, T three जो है यहाँ पर हम मोटर के पॉइंट लगा लेंगे, ठीक हो गया। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल वायरिंग ट्रिक्स को लाजमी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।